नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gola ji jankari wale पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग घर बैठे ही अपने Aadhaar Card में पते का संशोधन करना चाहते हैं, डेमोग्राफिक जो update होती है वो करना चाहते हैं, तो किस तरीके से कैसे करेंगे वो पूरा Process मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा और बताऊंगा। तो UIDAI की ऑफिशियल ये साइट है, इस साइट पर आप लोगों को आना होगा। ये साइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये साइट जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने साइट जो होगी ये खुलकर आ जाएगी। तो इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करेंगे तो लैंग्वेज सिलेक्शन का जो ऑप्शन होगा वो आपका सामने आएगा कि आप किस भाषा में अपनी जो साइट है वो यूज करना चाहते हैं। तो यहाँ से जो भी भाषा में आप लोग चूज करना चाहते हैं वो भाषा आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट करनी होगी। देखिए प्रोसेसिंग चल रही है अभी आपके सामने डिस्प्ले पर, यहाँ पर मैं दिखाई दे रहा हूँ कि डिस्प्ले पर आपके सामने जो इंटरफेस होगा इस तरीके से मैंने बताया। इस वाली साइट पर क्लिक करेंगे, ये वाला जो इंटरफेस होगा वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो ये देखिए थोड़ा सा साइट बिजी चल रही है। आप लोग सामने लैंग्वेज का जो ऑप्शन मैंने आपको बताया यहाँ पर इस तरीके से आएगा। यहाँ पर जो वेबसाइट में प्रवेश करने के लिए अपनी पसंदीदा भाषा का चयन करें, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने आपकी जो साइट होगी वो खुलकर आ जाएगी। जब साइट आप लोगों के सामने यहाँ पर खुलेगी तो कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाई देगी। तो आपके सामने इस तरीके से साइट खुल जाएगी। Update demographic data and check status, ये जो ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ये देखिए मैं आपको घेरे में करके दिखा दे रहा हूँ जिससे आप लोग सही तरीके से इस चीज़ को समझ सकें। तो इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने जो इंटरफेस होगा वो आप लोगों के सामने लॉगिन वाला खुलेगा। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है तो लॉगिन के लिए आपका जो माई आधार की जो साइट होती है वो आपके सामने खुल जाएगी। तो इस साइट का भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in. Directly आप लोग इस पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद इसको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर डिटेल मांगी जाएगी। आप लोगों को अपना आधार नंबर जो होगा वो यहाँ पर डालना होगा। आधार नंबर डालने के बाद कैप्चा आप लोगों को डालना होगा और लॉगिन विद ओटीपी वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही लॉगिन विद ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पर जो आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर टी जाएगी, ओटीपी डाल देंगे, लॉगिन कर देंगे। तो जब लॉगिन करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो आप लोगों के सामने इस तरीके से खुलेगा। अब आप लोगों को अपना Aadhaar Card जो है वो update करना है address, तो फोर्थ वाला जो ऑप्शन है address update, यहाँ पर मैं आप लोगों को ये चीज़ घेरे में करके दिखा दे रहा हूँ। ये वाला जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा, अभी देखिए मैंने क्लिक कर दिया, इस तरीके से खुलेगा। update Aadhaar online, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करना होगा। इस तरह का इंटरफेस आएगा। प्रोसीड टू update Aadhaar वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब देखिए address का दिखा रहा है तो address वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू update Aadhaar वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। करंट डिटेल आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब आपको डिटेल टू बी update, क्या डिटेल update करनी है, केयर ऑफ, तो यहाँ पर केयर ऑफ जो भी आपको डालनी है, पिता का नाम, माता का नाम या पति का नाम या पत्नी का नाम, जो भी डालना है वो डाल देंगे। डालने का सबसे पहले आप लोगों को नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद अपना जो पिन कोड होगा वो पिन कोड आप लोगों को सिलेक्ट करना होगा। पिन कोड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए पिन कोड का ऑप्शन आ गया। पिन कोड यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। पिन कोड सिलेक्ट करने के बाद आप लोग देखेंगे आपके सामने स्टेट आ गया। स्टेट आने के नीचे स्क्रॉल करते आएंगे, डिस्ट्रिक्ट आप लोग यहाँ पर चूज कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट चूज करने के बाद आप लोग देखेंगे जिला आ जाएगा। उसके बाद विलेज चूज कर लेंगे। यहाँ से ये लिस्ट आ रही है विलेज की, इस तरीके से लिस्ट आ जाएगी। विलेज चूज कर लेंगे। विलेज चूज करने के बाद पोस्ट ऑफिस जो होगा वो चूज कर लेंगे। पोस्ट ऑफिस चूज करने के बाद ये सारी डिटेल भर देंगे। अगर मैनुअली आप लोग ऊपर से भी करना चाहते हैं, ये चीज़ तो कंपलसरी है। मैनुअली अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो जो ऊपर ऑप्शन है उनमें उसमें आप लोग लिख सकते हैं। मैं फॉर एग्जाम्पल के लिए गांव का नाम यहाँ चूज करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जैसे ही गाँव चूज करेंगे पोस्ट ऑफिस अपने आप आ जाएगा। यहाँ पर हम नीचे आएंगे, सिलेक्ट वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, मतलब जो address आप लोग चेंज कर रहे हैं उसके लिए आप लोग कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं। तो सिंपली सबसे पहले मैंने यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगाया है, मतलब निवास प्रमाण पत्र लगा रहा हूँ मैं। तो आप लोगों के लिए जो भी सुटेबल हो वो लगा सकते हैं। मैं निवास प्रमाण पत्र लगा रहा हूँ। निवास प्रमाण पत्र से address जो है वो आसानी से चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र का photo ID card certificate with photo issue by central government, state government under Bhamashah scheme, domicile certificate, labour card ETC, ये वाला जो ऑप्शन है वो चूज कर लूँगा मैं। तो यहाँ से जब इसको चूज करेंगे तो आप लोग यहाँ पर समय जैसे ही चूज करेंगे तो यहाँ से आप लोगों को जो डॉक्यूमेंट्स होगा view details and upload documents, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग जो भी सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, मैं डोमिसाइल लगा रहा हूँ तो डोमिसाइल यहाँ से अपलोड करूंगा। आप जो भी डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे वो यहाँ अपलोड कर देंगे। इस तरीके से आपको दिखाई देगा। दिखाई देने के बाद आप लोग नेक्स्ट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा इस तरीके से दिखाई देगा, प्रीव्यू दिखाई देगा न्यू address का। तो जो I hereby confirm that I have read the instruction, जो डिक्लेरेशन दिखाई दे रही है उस वाले ऑप्शन पर टिक कर देंगे। टिक करेंगे तो जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे, अभी मैं यहाँ पे Process करके दिखा रहा हूँ, टिक करेंगे तो क्लोज का ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट कर देंगे। अगर उसको सुधार करना चाहते हैं तो एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे, पेमेंट का ऑप्शन आएगा, I have I hereby confirm that I have read, इस वाले ऑप्शन पर टिक कर देंगे। आप किस माध्यम से पेमेंट रोजर पे से करना चाहते हैं, पे यू बिस से करना चाहते हैं, उस वाले ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग अपना जो पेमेंट होगा वो पेमेंट यहाँ से कर देंगे। पेमेंट जब आप लोगों का यहाँ से जो भी माध्यम है उस माध्यम से आप पेमेंट कर देंगे तो पेमेंट जब आपका सक्सेसफुल हो जाएगा, इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब आप लोग अपनी जो रसीद होगी Aadhaar Card संशोधन की, वो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप लोग इसको प्रिंट कर सकते हैं। पीडीएफ, पीडीएफ तो यहाँ डाउनलोड हुई है, प्रिंट कर सकते हैं। और आप लोग अपना जो स्टेटस है वो देख सकते हैं कि आप लोगों ने जो अपने Aadhaar Card में चेंजेस किए हैं घर बैठे ही, वो उसका स्टेटस क्या है। ये आपका सात दिन के अंदर अंदर पूरा Process में आ जाएगा। आपका जो नया Aadhaar Card होगा वो आपके सामने address के साथ चेंज हो, हो जाएगा। तो ये तरीका मैंने आपको बता दिया कि आप लोग घर बैठे ही डेमोग्राफिक डाटा चेंज करना। ये देखिए रसीद इस तरीके से आएगी, पहले क्या था और बाद में क्या कराया था आपने, वो सारी डिटेल यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। सारी detail S R number, serial number से आप लोग जो है इसको स्टेटस चेक कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोगों को कहीं कोई दिक्कत आती हो update करने में या कोई समस्या आती हो तो आप लोग कमेंट में जानकारी प्राप्त कर लेना। और आप लोग अगर चैनल पर नए हो, आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे आप लोगों को आगे आने वाला सारा का सारा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही।